नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल PKGURUJee में। आज के अपने इस वीडियो में हम history से संबंधित कुछ प्रश्नों को डिस्कस करेंगे और history में भी ancient इंडिया यानी ancient history को डिस्कस करेंगे, जिसमें हम सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित कुछ प्रश्नों को यहाँ डिस्कस करेंगे। तो चलिए, जो हमारा पहला प्रश्न है उसकी हम बात करते हैं। तो प्रश्न जो हमारा पहला है वह है कि निम्नलिखित में से कौन हड़प्पा सभ्यता की एक महत्वपूर्ण विशेषता थी। ठीक है, तो हमें हड़प्पा सभ्यता की जो एक महत्वपूर्ण विशेषता थी वह इन चारों ऑप्शन में से बताना है। तो ऑप्शन ए है एक जटिल लेखन प्रणाली का उपयोग, ऑप्शन बी है बड़े सार्वजनिक भवनों का निर्माण, ऑप्शन सी है केंद्रीकृत राजनीतिक व्यवस्था का विकास और ऑप्शन डी है उपर्युक्त सभी। तो अगर हम हड़प्पा सभ्यता के बारे में बात करें तो यह जो तीनों ऑप्शन हैं इसमें सही होंगे, यानी इसका जो आंसर सही होगा वह होगा ऑप्शन नंबर डी, उपर्युक्त सभी। अगर हम बात करें हड़प्पा सभ्यता की, तो हड़प्पा सभ्यता में एक जटिल लेखन प्रणाली का उपयोग किया गया था। ठीक है, तो हड़प्पा सभ्यता ने एक ऐसी लिपि विकसित की जो आज तक नहीं समझी गई है। लेखन प्रणाली का उपयोग विभिन्न कलाकृतियों पर किया गया था, जो एक परिष्कृत प्रशासनिक या वाणिज्यिक प्रणाली की उपस्थिति का सुझाव देता है। इसके अलावा हम बात करें तो यहाँ पर बड़े-बड़े सार्वजनिक भवनों का निर्माण किया गया था, जो कि हमें यहाँ की खोज में मिली हैं। ठीक है, सार्वजनिक इमारतें मिली हैं जिस पर प्रभावशाली वास्तुकला की संरचना, संरचना थी। और मोहनजोदड़ो में अगर हम देखें तो एक बहुत बृहत स्नानागार मिला, जो कि एक जटिल जल प्रबंधन और अनुष्ठानिक संरचना थी। हड़प्पा में अन्न भंडार, जो एक विशाल भंडारण सुविधा, ये सब इसमें शामिल थे। अगर हम बात करें तीसरे ऑप्शन की, तो तीसरा था केंद्रीकृत राजनीतिक व्यवस्था का विकास। ऐसा माना जाता है कि हड़प्पा सभ्यता में एक केंद्रीकृत राजनीतिक संगठन था। समान नगर नियोजन, मानकीकृत भार और माप की उपस्थिति और शहरों का व्यवस्थित लेआउट केंद्रीय प्राधिकरण और शासन के स्तर को इंगित करता है। अगर हम बात करें अगले प्रश्न की कि हड़प्पा सभ्यता के एक भाग लोथल के उत्खनन स्थल की खोज किसने की। ठीक है, तो जो हड़प्पा सभ्यता का एक पार्ट था जिसको हम लोथल के नाम से जानते हैं, तो इसकी खोज किसने की थी? तो इसकी खोज की थी एस आर राव ने। अगर हम इसके बारे में बात करें हड़प्पा सभ्यता के शहरों खोजकर्ता की, तो हड़प्पा की खोज की थी दयाराम साहनी ने, मोहनजोदड़ो की खोज की थी राखलदास बनर्जी ने, और चन्हूदड़ो की खोज की थी गोपाल मजूमदार ने, और लोथल की खोज की थी रंगनाथ राव ने। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है कि कौन सा प्राचीन शहर अपने बंदरगाहों और व्यापारिक गतिविधियों के लिए जाना जाता था? तो ये चार ऑप्शन हमारे पास हैं। इन चार ऑप्शन में से इसका जो सही आंसर है वह है लोथल। ठीक है, तो बंदरगाहों और व्यापारिक गतिविधियों के लिए लोथल जो था वह जाना जाता था। अगले अगर प्रश्न की हम बात करें तो अगला प्रश्न है कि प्रागैतिहासिक काल के निम्नलिखित में से किस शहर में कपास उगाया जाता था? ठीक है, तो कपास किस शहर में उगाया जाता था? तो कपास उगाया जाता था मेहरगढ़ में, यानी इस ऑप्शन का डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। अगर हम मेहरगढ़ से संबंधित कुछ तथ्यों की बात करें तो जो मेहरगढ़ है वह कहाँ पर है? पहला तो यही प्रश्न है कि मेहरगढ़ बलूचिस्तान में है। ठीक है, पैंसठ सौ ईसा पूर्व पुराना है और सिंधु घाटी सभ्यता के शुरुआती विस्तारों में से एक है। मेहरगढ़ जो है एक नवपाषाण स्थल है जिसने खाद्य संग्रह चरण से खाद्य उत्पादन चरण तक संक्रमण प्रक्रिया को समझने में बहुत मदद की। नवपाषाण काल में कपास का पहला प्रमाण मेहरगढ़ में मिला था। फसल उत्पादन का सबसे पहला प्रमाण मेहरगढ़ में मिला है, जिसमें जौ और गेहूं की खेती के भी प्रमाण यहाँ पर मिले हैं। आगे अगर हम बात करें कि सिंधु घाटी सभ्यता का कौन सा स्थल भारत में स्थित नहीं है, तो सिंधु घाटी सभ्यता का जो मोहनजोदड़ो स्थल है वह भारत में स्थित नहीं है। अगर हम इसके सब बात करें मोहनजोदड़ो की, तो मोहनजोदड़ो पाकिस्तान के सिंध प्रांत में एक पुरातात्विक स्थल है और जो मोहनजोदड़ो है इसका अर्थ होता है मृतकों का टीला। हड़प्पा की खोज के एक वर्ष बाद 1922 में मोहनजोदड़ो की पुरातात्विक को पुरातात्विक पुरातात्विक स्थल की मान्यता दी गई थी और मोहनजोदड़ो सिंधु घाटी सभ्यता के सबसे बड़े शहरों में से एक था। अगर हम बात करें अलेक्जेंडर कनिंघम को हड़प्पाई मुहर कब मिली? ठीक है, ये चार ऑप्शन है 1831, 1853, 1844 और 1863। तो 1853 में अलेक्जेंडर कनिंघम को हड़प्पाई मुहर मिली थी। अगर हम अगले प्रश्न की बात करें कि निम्नलिखित में से कौन सा लोथल और चन्हूदड़ो में हड़प्पा का सबसे महत्वपूर्ण उद्योग था? लोथल और चन्हूदड़ो में, तो ये चार ऑप्शन हैं मन का बनाना, धातु कर्म, बुनाई और जहाज का निर्माण। तो इसका जो सही आंसर है वह है मन का बनाना। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं कि हड़प्पा सभ्यता के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सत्य नहीं है। ये चार ऑप्शन हमारे पास हैं। उनके पास एक सुनियोजित शहरी नियोजन था, उनके पास मानकीकृत बांट और माप की एक प्रणाली थी, उनके पास चित्रात्मक लिपि की शैली थी, उनके पास एक अच्छी तरह से प्रलेखित इतिहास था जो गूढ़ भाषा में लिखा गया था। तो इसका जो सही आंसर है कि उनके पास किसी भी तरह का प्रलेखित इतिहास नहीं था, तो ये सत्य नहीं है। अगली अगर हम बात करें कि हड़प्पा संस्कृति की पूर्वी सीमा निम्नलिखित में से किसके द्वारा इंगित की जाती है। तो ये चार ऑप्शन हमारे पास दिए गए हैं। इसमें से हमसे पूछा गया है कि जो इसकी पूर्वी सीमा है, तो पूर्वी सीमा कहाँ से है? ये है आलमगीरपुर, उत्तर प्रदेश। अगर हम इसकी चारों सीमाओं की बात करें तो इसकी जो उत्तरी सीमा है वह है मांडा जम्मू कश्मीर, दक्षिणी सीमा है दाइमाबाद महाराष्ट्र, पूर्वी सीमा है आलमगीरपुर उत्तर प्रदेश और पश्चिमी सीमा है सुक्ता गैंडोर बलूचिस्तान पाकिस्तान में। ठीक है, अगले प्रश्न की बात करते हैं कि कथनों आ और बा में सही विकल्प चुनिए। आ कथन है कि आमतौर पर हड़प्पा घर या तो एक या दो मंजिल ऊंचे होते थे जिसमें आंगन के चारों ओर कमरे बने होते थे। और बा हमारा है कि अधिकांश घरों में अलग-अलग स्नान क्षेत्र थे और कुछ में जल की आपूर्ति के लिए कुएं थे। तो ये चार ऑप्शन हैं। तो इसमें हम देखते हैं कि जो आ और बा ये दोनों सत्य हैं, यानी इस प्रश्न का जो सही आंसर होगा वह होगा सा नंबर वाला, आ और बा दोनों सत्य हैं। Thank you दोस्तों, इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।